हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
सोशल मीडिया एक तरह वरदान है, लेकिन दूसरी तरह इसका गलत उपयोग के कारण यह अभिशाप बनती जा रही है। आप इस बात को सुनकर काफ़ी हैरान रह जाएंगे कि अब LinkedIn पर जिस्मफरोशी के धंधे का नया फॉर्मूला इजाद हो गया है। बंगलुरु, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता जैसे शहरों में LinkedIn के दुरुपयोग का मामला सामने आया। LinkedIn के जरिए जिस्मफरोशी धंधा लगातार चलता जा रहा है। इसके साथ लोगों से सीधा संपर्क कर यहीं पर लड़कियों का मोलभाव कर उनकी डील तय की जा रही है। विश्व के सबसे बड़े प्रोफेशनल नेटवर्क LinkedIn पर हजारों ऐसे प्रोफाइल बने हुए हैं जो खुलेआम मसाज सर्विस और एडल्ट एंटरटेनमेंट ऑफर कर रहे हैं। देश के सभी बड़े शहरों में यह धंधा तेज़ी से फल फूल रहा है। तमाम शिकायतों के बाद दो हज़ार तेरह में LinkedIn ने जिस्मफरोशी के लिए इस तरह के कंटेंट को बैन कर दिया था, लेकिन बैन के बावजूद इस पर पूरी तरह लगाम नहीं लग पाया है। भारत में LinkedIn के सैंतालीस मिलियन यूज़र है, जबकि पूरे विश्व में इसके पाँच सौ छियालीस मिलियन यूज़र हैं। दो हज़ार सोलह में माइक्रोसॉफ्ट ने LinkedIn को खरीद लिया था। रिपोर्ट में बेंगलुरु स्थित एक स्पा सेंटर के प्रोफाइल का जिक्र किया गया है। स्पा सेंटर के LinkedIn प्रोफाइल में लिखा गया है कि मसाज करने वाली लड़की केरला की खूबसूरत लड़की होगी। आप अपनी मर्जी की लड़की से भी मसाज करवा सकते हैं। दिल्ली मुंबई के कुछ फेक प्रोफाइल को लेकर यह कहा गया है कि इसमें लड़कियां खुद को इंडिपेंडेंट एडल्ट एंटरटेनर बताती है। इस रिपोर्ट को फाइल करने से पहले एक रिपोर्टर ने कई नंबर पर फ़ोन कर कई बातों की पुष्टि की। ज़्यादातर नंबर सही निकले और सामने से कबूल किया गया कि प्रोफाइल में जो कुछ लिखा गया है वह सच है। इस धंधे में शामिल एक महिला ने बताया कि जिस्मफरोशी का व्यापार अब सोशल मीडिया के जरिए होने लगा है। क्लाइंट के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए संपर्क किए जाने लगा है।
Mind the news room की रिपोर्ट।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करिए और ज़रूर सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल Mind The News को। Thank you.